Hello everyone, welcome to my channel Ritz Cooking.
Friends, आज मैं आपको Schezwan Fried Rice और Schezwan Sauce बनाना बता रही हूँ, जो बहुत ही टेस्टी बनती है। तो चलिए देखते हैं इसको कैसे बनाते हैं। सबसे पहले हम बनाएंगे Schezwan Sauce. इसके लिए हम लेंगे 15 से 20 लाल मिर्च। अगर आपके पास कश्मीरी लाल मिर्च है तो आप वो ले लीजिए, नहीं तो सिंपल भी चलेगी। साथ में लिए हैं 2 टमाटर और इसके ऊपर हम गर्म पानी डाल देंगे और इसको 25 से 30 मिनट तक सोक करके रख देंगे। आप चाहें तो गैस पर इसको 5 से 10 मिनट तक बॉईल कर सकते हैं, जैसे भी आपको कंफर्टेबल हो। ये देखिए, ये आधा घंटा हो चुका है और हमारी मिर्ची भी अच्छे से सॉफ्ट हो चुकी है और टमाटर का भी छिलका अच्छे से निकल रहा है। अब इसको हम ग्राइंडर जार में डाल के इसको पीस देंगे। इसको हमको पल्स में पीसना है, एकदम बारीक पेस्ट नहीं बनाना है। अब इसमें तड़का लगाएंगे तो एक कढ़ाई में हम डालेंगे तेल, इसको गर्म होने देंगे। यहाँ पर हमने 20 से 25 लहसुन की कलियों को बारीक बारीक कट कर लिया है, वो डाल देंगे और इसको अच्छे से हम हिलाएंगे। इसको हम अच्छे से भूनेंगे। अब इसमें हम डालेंगे 1 इंच अदरक के टुकड़े को हमने ग्रेट कर लिया है, वो डाल देंगे। अब हमको इसको भूनना है जब तक कि लहसुन का कच्चापन दूर ना हो जाए या लहसुन थोड़ा सा ब्राउन सा ना हो जाए, तब तक हमको इसको भूनना है। ये देखिए, लहसुन अच्छे से भून चुका है। अब हमने जो मिर्ची और टमाटर को पेस्ट बनाया था वो डाल देंगे और इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। ये सॉस घर पे बहुत ही अच्छी बनती है, आप इसको ज़रूर बना के रख सकते हैं। फिर जब आपको यूज़ करना हो निकालिए और खा लीजिए। अब इसमें हम डालेंगे 1 चम्मच काली मिर्च पाउडर, 1 चम्मच नमक, 1 बड़ा चम्मच डालेंगे चीनी। इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे और इसको हम भूनेंगे अच्छे से। अब इसमें हम डालेंगे 1 बड़ा चम्मच वाइट विनेगर, 1 बड़ा चम्मच सोया सॉस और इसको अच्छे से मिक्स करेंगे और इसको हम भूनेंगे जब तक कि ये जो सॉस है हमारा तेल ना छोड़ दे, जब तक इसको हम अच्छे से भून लेंगे। देखिए, ये अच्छे से भून चुकी है, आप देख सकते हैं थिक भी हो गई है और इसका तेल भी सेपरेट अलग से हो गया है। तो ये हमारी सॉस बनकर तैयार हो गई है। अब हम बनाते हैं Fried rice. हमने एक कढ़ाई ले ली है, इसमें हमने ऑयल डाल दिया है, इसको गर्म होने देंगे। तेल हमारा गर्म हो चुका है। अब यहाँ पर हमने 10 से 12 कलियाँ लहसुन को बारीक कट कर लिया है, वो डाल देंगे और इसको हम भूनेंगे।
ये देखिए लहसुन हमारा अच्छे से ब्राउन हो चुका है। अब यहाँ पर हमने स्प्रिंग अनियन का जो वाइट वाला पार्ट होता है वो लिया है, वो डाल देंगे इसके अंदर। गाजर, एक गाजर को हमने बारीक बारीक कट कर लिया है, वो डाल देंगे और इसको अच्छे से हिलाएंगे। अगर आप बीन्स डालना चाहते हैं तो इस टाइम पे बीन्स भी डाल दीजिए गाजर के साथ ही। अब इसमें हम डालेंगे पत्ता गोभी। इसको हमने लंबा लंबा और पतला काटा है, वो डाल देंगे। इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे। अब यहाँ पर हमने ली है कैप्सिकम, रेड बेल पेपर और येलो बेल पेपर, यानी कि तीनों टाइप की जो शिमला मिर्च होती है वो ले ली है। अगर आपके पास एक ही तरह की है तो आप वो ले लीजिए। इसको अच्छे से हिलाएंगे और इसको हमको इतना ही भूनना है कि ये बस हल्का सा सोते हो जाए। इसको हमको बहुत ज़्यादा एकदम गलाना नहीं है। अब इसमें हम डालेंगे एक चम्मच नमक और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब इसमें हम डालेंगे एक चम्मच विनेगर, एक चम्मच सोया सॉस और साथ ही हम डालेंगे जो हमने Schezwan Sauce बनाई है वो डाल देंगे। आप तीन से चार चम्मच Schezwan Sauce डाल दीजिए और इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे। एक से दो मिनट तक अच्छे से भून लेंगे इसको। अब यहाँ पर हम डालेंगे चावल। यहाँ पर हमने लिए हैं तीन कप चावल। चावल हमने पहले से ही बॉईल करके रखे हुए थे। आप चाहें तो बचे हुए चावल को भी यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं और इसको हल्के हाथों से मिक्स करेंगे ताकि ये टूटे ना। ये देखिए कितने टेस्टी लग रहे हैं और ये हमारे शेज़वान जो राइस है वो बनकर तैयार हो गए हैं। इसके ऊपर हम डाल देंगे स्प्रिंग अनियन का जो ग्रीन वाला पार्ट है वो डाल देंगे और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और ये हमारे Schezwan Fried Rice बनकर तैयार हो गए हैं। हम इसको सर्व करते हैं। ये हमारे Schezwan Fried Rice बनकर तैयार हो गए हैं। अब आप इसको खुद भी खाइए और सबको खिलाइए।
अगर आपको इसी तरह नई नई रेसिपी सीखनी है तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, मेरी वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट कीजिए। Thank you.